तो दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं सूजी से बनने वाला एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी जिसे आप सिर्फ 10 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, चटपटे व टेस्टी लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक बाउल में हम लेंगे आधा कप सूजी। बारीक वाली सूजी लीजिएगा, मोटी सूजी हो तो एक बार मिक्सर में चला लीजिएगा। आधा कप ही हमने गेहूं का आटा लिया है जिससे हम रोटी बनाते हैं। आधा छोटा चम्मच इसमें नमक डालेंगे और एक छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। एक चम्मच मैंने सफ़ेद तिल ली है, इससे नाश्ते में क्रंच आता है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इन सभी चीज़ों को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मोयन के लिए एक चम्मच ऑयल डालेंगे और इसे हाथों से रगड़ते हुए आटे में बढ़िया से मिला लेंगे। सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर ली है। अब इसमें से दो से तीन चम्मच मिश्रण एक अलग बाउल में निकाल लेंगे। इनका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। और बाकी बचे मिश्रण में हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका आटा गूंथ लेंगे। और देखिए, इस आटे को हमें रोटी या पूरी के आटे से मुलायम गूंथना है, क्योंकि इसमें हमने सूजी का इस्तेमाल किया है ना, तो सूजी फूलती है और आटा अपने आप बाद में थोड़ा सख्त हो जाता है। तो देखिए, इसे मैंने इस तरह से मुलायम रखा है। अब सूजी फूल जाए तो हम इसे पाँच मिनट रेस्ट के लिए रख देते हैं। तब तक एक आलू का मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमने दो मीडियम साइज के उबले आलू ली है। आलूओं को हम मैश कर ले रहे हैं। अच्छे से मैश करिएगा ताकि इनमें आलूओं के बड़े टुकड़े ना रहें। चाहे तो आप इन्हें ग्रेट करके ले सकते हैं। आलूओं को हमने अच्छे से मैश कर ली है। अब इसमें हम डाल रहे हैं एक बारीक कटा हुआ प्याज, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। और चटपटा टेस्ट के लिए हम इसमें डाल रहे हैं आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर। इसकी जगह अमचूर ले सकते हैं। थोड़ा सा हम इसमें नमक डालेंगे और इन मसालों को आलूओं में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और दोस्तों, यहाँ पर आप आलू का मसाला आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। ज़्यादा चटपटा खाना पसंद करते हो तो आप इसमें भुना जीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर या पिज्जा हर्ब्स वगैरह भी डाल सकते हैं। मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मैंने इसे थोड़ा सिंपल रखा है। तो चलिए अभी हम इसे साइड में रख देते हैं।
अब ये जो हमने आटा बाउल में बचा कर रखा था ना, इसमें हम पानी डालेंगे और इसका एक घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। और देखिए इस घोल को हमने इस तरह से पतला रखा है, क्योंकि इसमें सूजी है ना, तो जब तक हम नाश्ता बनाएंगे तब तक सूजी फूल जाएगी और ये थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। अब देखिए पाँच मिनट हो गया है, सूजी फूल गई है और ये डो सख्त हो गया है। तो इसे हम एक बार अच्छे से मसल लेंगे और इसे चिकना कर लेंगे। और चिकना करने के बाद देखिए ये रोटी के आटे से भी थोड़ा सख्त हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, आटे को हाथ में लेंगे और इसे रोल कर लेंगे और इसकी एक बड़ी लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। और अब इसे सूखे आटे में लपेटेंगे और इसकी एक रोटी बेल लेंगे। इस रोटी को हमें बड़ा बेलना है और रोटी से थोड़ा मोटा रखना है। देखिए इस तरह से। अब हम इसके ऊपर आलू का मसाला लगाएंगे। तो चम्मच या फोर्क से ये आलू का मसाला लेंगे, इसे रोटी के ऊपर थोड़ी-थोड़ी दूरी पर रखेंगे और इसे चम्मच या फोर्क की हेल्प से रोटी के ऊपर बराबर से फैला लेंगे, जिससे कि इसके ऊपर आलूओं की एक पतली सी लेयर बन जाए। और आलूओं को सभी तरफ स्प्रेड करने के बाद अब हम इसे एक तरफ से उठाएंगे और इसे इस तरह से रोल कर लेंगे। टाइटली रोल करिएगा और रोल करने के बाद इनको किनारे से चिपका लीजिएगा। और अब हम इसे एक बार ऊपर से इस तरह से रोल कर लेंगे, जिससे ये पतला हो जाए और आलू सभी तरफ स्प्रेड हो जाए। किनारे के तरफ फोल्ड कर लेंगे, जिससे आलू बाहर न निकले। इस तरह से हमने इसका एक पतला सा लंबा रोल बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसे कट कर लेंगे और देखिए इसकी मोटाई मैंने आधे इंच से भी कम रखी है। पतले रहेंगे तो ये अंदर तक अच्छे से सिक जाते हैं और ये एकदम कुरकुरे बनते हैं। अब एक एक पीस को हाथ में लेंगे, इसे सेप देंगे और इसे प्लेट में रखते जाएंगे। इस तरह से मैंने सारे नाश्ते को बनाकर तैयार कर ली है। अब हम ये सूजी और आटे का घोल लेंगे, इसे एक बार अच्छे से चला लेंगे। और देखिए सूजी फूल गई है और ये घोल थोड़ा गाढ़ा हो गया है। तो अब हम इसमें एक एक पीसेस को डिप करेंगे और डिप करने के बाद हम इसे इस तरह से निकाल लेंगे। निकालते समय चम्मच को तिरछा कर लीजिएगा, जिससे एक्स्ट्रा घोल बॉल में चला जाए। इसके लिए आप फोर्क का इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे ये काम आसान हो जाता है। इसके लिए मैंने पैन में तेल गरम कर लिया था। इसमें हम ये एक एक करके पीसेस डाल देंगे और इनको मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे।
और दो से तीन मिनट बाद हम इनको दूसरी तरफ पलट लेंगे और दूसरे तरफ से भी गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। और देखिए, इनको फ्राई करने में बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं पड़ती है, कम तेल में भी ये क्रिस्पी फ्राई हो जाते हैं। दूसरे तरफ से भी इनका कलर सुनहरा हो गया है, तो अब हम इनको निकाल लेंगे। तो दोस्तों, जब घर में अचानक से मेहमान आ जाएं और समोसा कचौड़ी पकौड़ी खिलाकर आप बोर हो गए हो तो आप ये suji ka nashta बनाइए। सूजी से बने हैं तो ये बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं होते हैं और खाने में एकदम क्रंची व टेस्टी लगते हैं। और दोस्तों, अगर आप अपने लिए बना रहे हैं तो यकीन मानिए एक बार आप इसे बनाकर खा लेंगे ना तो आप इसे बार-बार बनाएंगे। मैदे वाले समोसा कचौड़ी तो भूल ही जाएंगे। तो दोस्तों, आप ये रेसिपी कब बना रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।